नमस्का मेत्रों आज एक नया एक लेक्चर में जिवाने आपके लिए स्टांडर्ट टैन मैथनमाटिक्स चैप्टर टैन सर्कल वर्टूर एंसी अर्टी सिलेबर्स जीवानी सर्ट सबसे पहले में बात करता हूँ तो बहुत सर्कल आपको बताईए उसमें जो बीच में होता है उसको सेंटर कहते हैं केंद्र कहते हैं सेंटर जो पॉइंट दिख रहे हो आप फिर अब देखते हो रैडियस त्रीजिया सिंबोल है कैपिटल आर यानी स्मोल आर कुछ भी कर सकते हो अब उसके बाद आते हैं अब डायामेटर देख रहे हो आप व्यास डायामेटर इसके दो फॉर्मूल है बई डायमेटर इजएल दू टायमेटर रैडियस रैडियस एकल दू डायमेटर बाई टू उसके बाद थोड़ी कंडिशन है लाइन और सरकल के बीच में चोड़ इंटर्सेक्ट नहीं हो रहे है यानी कि वो फाय है नो इंटरसेक्टिंग लाइन है वो छेदती नहीं है खाली गण है फाई है फिर दो पॉइंट में इंटरसेक हो रहा है उसको हम सेकेंट छेदी का कहेंगे उसका इंटरसेक्शन छेद गण आप देख सकते हो L मिन्स लाइन सी मिन्स सर्कल फिर देख एक ही पॉइंट में इंटरसेक्श हो रहा है वो पॉइंट पी है उसको हम सपर्सक टैंजेंट कहते है फिर हमारे पास थीरम 10.1 है प्रमई उसको फिगर देख सकते हो बेसिकली पाइथागोरस थीरम पाइथागोरस प्रमई अब देख सको एच हाइपोटेनियस करन और पिसाबा सामने की बाजू पाबा पास की बाजू बी बैज पी परपेंडिकुलर उसका थीरम देख सकते हो पाइथागोरस पेर उसकी जोड है पी मिस परपेंडिकुलर सामने की बाजू बी बैज पास की बाजू H means hypotenuse कर पिलियर 3, 4, 5, 6, 8, 10, 5, 12, 13, 8, 15, 17, 10, 12, 24, 26, 7, 24, 25, 1, 1, root 2, 1, root 2, 3, 20, 21, 29, 12, 16, 20, सब पाइथागोरस पेर जोड़ आ चुकी है यहां, ठीरम 10.2 अब देख सकते हो, इस तरह ही है, PQ is equal to PR, यह दोनों टैंजेंट है, सपर सक यह दोनों सैमी होगे और पाइथागोरस हम लगा सकते हैं इसमें, अच्छी तरह, इस तरह, देखो, दो सरकल हैं, उसमें भी पाइथागोरस लगा सकते हैं, अब देख सकते हो, इससी तरह, कोई स्क्वेर हो, चोरस, उसमें सरकल हो तो, सामने सामने बजू का एडिशन हो रहा है, अब देख सकते हो, इसमें, अब देख सकते हो, इसमें, पी मिन्स पेरिमेटर, एप प्लस बी प्लस सी, कोई भी क्वेरी हो, ताब मेरे को एड नमबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हो, जहिन, जहिन बारत,